हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म bscbiowallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में मैं आपको types of fossil या फिर आप कह सकते हैं kind of Fossils के बारे में बताएंगे। यानी कि यहाँ पे हम लोग Fossils कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। जो हमारी प्रीवियस क्लास थी उसमें मैंने आपको Fossils के बारे में बताया, fossilization के बारे में बताया और मैंने आपको प्रोसेस ऑफ fossilization के बारे में बताया और कुछ फैक्टर्स के बारे में बताया था जो इफेक्ट करते हैं fossilization को, यानी कि Fossils के बनने में। ठीक, आज उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए मैं आपको काइंड यानी कि उसके प्रकार के बारे में बताऊंगा, fossil कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पे जो Fossils हैं वो मेजर डिफरेंट टाइप के होते हैं। आज हम एक एक करके कुछ types के बारे में समझेंगे, यानी कि आपको इसके सभी types के बारे में बताया जाएगा। पहला आता है unalterate fossil. Unalterate fossil. Second आप आता है आपका माउल्ड fossil. थर्ड आया, आएगा आपका प्रिंट या फिर आप कह सकते हैं इम्प्रेशन fossil. नेक्स्ट है आपका कंप्रेशन fossil. उसके बाद है आपका पांचवा स्यूडो Fossils, अम्बेल Fossils और साथ ही साथ हम आपको कोल fossil और कोल कोपरेट fossil के बारे में, यानी कि coal fossil and coprotile, coprotile Fossils के बारे में बताएंगे तथा दो और नए Fossils के बारे में आर्थोजेनिक और ड्यूरिपेटिक Fossils के बारे में बताएंगे। यानी कि यहाँ पे आपको टोटल 10 Fossils के बारे में बताया जाएगा, 10 Fossils के बारे में बताए जाएंगे। यानी कि Fossils यहाँ पे मेनली आपको 10 टाइप के बताया जाएगा। ठीक, होते थे और भी हैं लेकिन आपको यहाँ पे 10 टाइप के बताए जाएंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मस्ट होगा। यहाँ से आपके कम से कम 2 अंक के हो सकते हैं, 2 या फिर एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। ठीक, यानी कि इस लेक्चर से आपके 2 नंबर के मार्क आने निश्चित है। यानी कि इस लेक्चर में आपको 2 नंबर के या फिर हो सकता है कि एक क्वेश्चन या 2 क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। एक क्वेश्चन हो सकता है कि 2 नंबर का या फिर 5 नंबर के क्वेश्चन भी देखने को मिल सकते हैं। ठीक, यानी कि Fossils के बारे में यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्यूडो Fossils के बारे में पूछ सकता है आपसे, कॉपरेट Fossils के बारे में पूछ सकता है आपसे, आर्थोजेनिक Fossils के बारे में पूछ सकता है। आर्थोजेनिक और ड्यूरिपेटिक ये आपका एक इम्पॉर्टेंट fossil में आता है। ठीक, तो आइए हम लोग फर्स्ट Fossils यानी कि अनअल्टरेट Fossils से स्टार्ट करते हैं। अनअल्टरेट Fossils क्या होता है उसको हम लोग समझते हैं। अनअल्टरेट Fossil, इसमें क्या होता है, इसमें जो भी ऑर्गेनिज्म या फिर प्लांट हो या फिर एनिमल हो, जो भी दब जाते हैं, ठीक, वो जिस कंडीशन में रहते हैं उसी कंडीशन में दिखाई पड़ते हैं। जैसे लगभग 2500 ईयर पूर्व, सॉरी 25,000 ईयर पूर्व पहले की बात, एक फ्रोजन एलिफेंट था, ठीक, जो आइस में, ठीक, आइस में यानी कि बर्फ में दब गया था सिबेरिया में। सिबेरिया एक कंट्री है, वहाँ पे वो दब गया था। वो बर्फ में दब गया, वहाँ पे कोई माइक्रोबियल एक्टिविटी नहीं होती है। वो एलिफेंट एकदम लुक्स लाइक दिखाई पड़ता है वुडी मैंथस की तरह, तो यानी कि लकड़ी का हो, ऐसा लगता है कि वो लकड़ी का क्या हो, एलिफेंट हो, लेकिन वो क्या है, वो 25,000 साल पुराना क्या है, एलिफेंट है, फ्रोजन एलिफेंट है जो दब गया था। यानी कि जिस कंडीशन वो है वैसे ही अभी तक दिखाई पड़ता है, यानी कि वो आइस में है, वहाँ पे कोई माइक्रोबियल एक्टिविटी नहीं होती, वो दिखाई पड़ता है, स्पष्ट दिखाई पड़ता है कि यहाँ पे कोई जानवर है, एलिफेंट है, जानवर में एलिफेंट दिखाई पड़ता है, लेकिन वो कैसा दिखाई पड़ता है, लुक्स लाइक ओडी मैम्फस, यानी कि लकड़ी की, लकड़ी का बना हुआ वो मैं, मैं, वो मैंथस की तरह दिखाई पड़ता है, यानी कि वो लकड़ी का बना हुआ है, लेकिन वो क्या है, वो Fossil के रूप में है अभी, ठीक, यानी कि बर्फ़ था, बर्फ़ में वो दब गया, जब बर्फ़ सारी पिघली, ठीक, बर्फ़ साइड की पिघली तो वो दिखाई पड़ा, और वो एलिफेंट जो है वैसे ही लगभग 25,000 साल पुराना है, वो वैसे दिखाई पड़ रहा है। वो कहाँ पे, बर्फ़ में, कौन से पोल पे है, सिलेब्रा, ठीक, यानी कि सिलेब्रा एक पोल्स है, वहाँ पे है वो, ठीक। तो ये अनअल्टरेट Fossil समझ में आया, यानी कि क्या है, in such type four body of extinct organism have been found frozen in the ice at the poles. About 20 year old frozen elephant like woody mammoths were found in the ice of Siberia. यानी कि सिलेब्रा के आइस में एक मैम एलिफेंट है, फ्रोजन एलिफेंट जो दब गया है, वो अभी तक वैसे ही दिखाई पड़ता है, लेकिन वो डेड कंडीशन, मृत अवस्था में है, लेकिन वो लकड़ी की तरह ऐसा लगता है कि वहाँ पे कोई लकड़ी का ढांचा तैयार करके रखा गया हो। तो ये आपका अनअल्टरेट Fossil जिसमें उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होते हैं।
नेक्स्ट आता है आपका माउल्ट fossil. क्या आता है आपका? Mould fossil. Mould fossil में क्या होता है, जैसे आप कभी स्टिकर देखे होंगे, स्टिकर आप जो छोटे छोटे चॉकलेट्स में या फिर स्टिकर जो देखने को मिलता है चॉकलेट वाला, आप लोग देखे होंगे, छोटा सा होता है, उस पर डिफरेंट टाइप के स्ट्रक्चर बने होते हैं। जब आप उसके अपने हैंड पे चिपकाते हैं और उस पॉलीथीन को उजाड़ लेते हैं, निकाल लेते हैं, तो वहाँ पे आपके बॉडी पे एक स्टिक एक स्ट्रक्चर बन जाता है, यानी कि उस पर जो भी स्ट्रक्चर होते हैं इस स्टिकर पे वो आपके हैंड पे लग जाते हैं और वहाँ पे वो चिपक जाता है। तो ठीक उसी प्रकार से ये माउल्ड fossil होते हैं। इसमें क्या होता है, जो भी ऑर्गेनिज्म जो भी हो, चाहे कुछ प्लांट हो चाहे एनिमल का पार्ट हो, वो जिस अवस्था में पड़ता है, ठीक, वो वैसा ही दिखाई पड़ता है। यानी कि अगर वो रॉक के नीचे या फिर किसी सॉइल के नीचे वो पड़ा, ठीक, रॉक्स के नीचे जनरली पड़ते हैं, रॉक्स के जो है कि चट्टानों के नीचे दब जाते हैं, पूरे तरह से वो दब जाते हैं। तो क्या होते हैं, उसमें जो ऑर्गेनिज्म है उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं, बस उसका एक शेप बचता है। जैसे मैंने बताया कि आपने स्टिकर को अपने हैंड पे चिपकाया, स्टिकर के पॉलीथीन को उजाड़ लिया, निकाल लिया, ठीक, रिमूव कर लिया, तो आपके एक बॉडी पे एक स्ट्रक्चर बन जाती है जो आपकी पॉलीथीन पे थी। तो ऐसा लगता है कि आपके बॉडी पे वो दिखाई पड़ता हो, कोई भी जो है कि उस पर मटेरियल बना हो, जैसे लगता है कि आपके हाथों पे वो बना हुआ है, लेकिन वो उस, उस पर चिपका होता है, उस पर कोई एक्टिविटी नहीं होती। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाते हैं वो उसी तरह दिखाई पड़ते हैं, लेकिन वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, नष्ट होते हैं, केवल वो दिखाई पड़ते हैं हाँ यहाँ पे ये चीज़ है, लेकिन आप अगर उसको टच करेंगे वो पूरे बिखर जाएंगे। ठीक, तो जैसे आपने कभी-कभी देखे होंगे वैसे गेमिंग में कि जैसे एक स्ट्रक्चर बनाई पड़ती है, ठीक, किसी चीज़ का, लेकिन जब आप उसको टच करते हैं तो पूरा टूट जाता है। ठीक उसी तरह वो होता है कि वो केवल दिखाई पड़ता है लेकिन वो अंदर से डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। ठीक, तो इसको कहते हैं हम लोग माउल्ट fossil. तो ऐसा लगता है कि वो वहाँ पे कोई स्ट्रक्चर चिपकाया गया हो, माउल्ट का मतलब ही होता है चिपकाया गया हो, ऐसा fossil जैसे लगे कि वो चिपकाया गया हो, बट वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय होते हैं। नेक्स्ट आते हैं आपका print O R R impression fossils. ठीक, प्रिंट या फिर इम्प्रेशन Fossils में क्या होता है, इसमें क्या होते हैं कि जैसे कोई कोई भी प्लांट हो गया, प्लांट का स्टेम हो गया, रूट हो गया, लीव्स हो गए, टहनी हो गई, ठीक, उसके ट्विग हो गए, कोई पक्षी हो गई, जब उसके पंख, सपोज कीजिए कोई पक्षी है उसके पंख, ठीक, कोई प्लांट है उसकी टहनी, उसकी पत्ती, उसके रूट मिट्टी में पड़ गए, कौन से मिट्टी में, क्ले मिट्टी में, यानी कि चिकनी मिट्टी में। तो जब कोई भी प्लांट का पार्ट या फिर कोई पक्षी का, चिड़िए का पंख किसी मिट्टी में, कौन सी मिट्टी में, चिकनी मिट्टी में पड़ती है, तो वहाँ पे जब वो फॉसिल बनते हैं तो केवल उसका स्ट्रक्चर दिखाई पड़ता है कि यहाँ पे ये चीज़ था, यानी कि हो आप कहेंगे कि वहाँ पे जो है कि चिड़िया का पंख था, चिड़िया का पंख गिरा, उस पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म आया, उसको डी क्या कर दिया, डिकम्पोज कर दिया और वो डेड हो गए। तो वो क्या होते हैं कि वो जो भी ट्विग टहनी या फिर बर्ड का जो ट्विग है, टहन, सॉरी विंग है, वो मिट्टी में पड़ते हैं, उसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं, उसको खा के नष्ट कर देते हैं। बट उसका एक स्ट्रक्चर दिखाई पड़ता है, केवल प्रिंट दिखाई पड़ता है कि यहाँ पे कोई पार्ट था जिसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने डिकम्पोज कर दिया, यानी कि उसका केवल स्ट्रक्चर दिखाई पड़ता है। जैसे मान लीजिए आपने कोई चीज़ प्रिंटिंग कराते हैं तो होता है कि वहाँ पे ये चीज़ होगा, लेकिन वास्तव में नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे कोई केवल पेपर ही है। तो ठीक उसी प्रकार के क्ले मिट्टी, चिकनी मिट्टी में क्या होता है कि जैसे कोई भी पार्ट आके गिरा प्लांट का, ठीक, तो वो क्या होती है, एक स्ट्रक्चर बना लेती है, हाँ कि ये पार्ट होगा, या फिर कोई लीव्स गिरा तो लीफ में जितने वेंस हैं, जितने मिडरिफ है, वो सब सारे वहाँ पे प्रिंट हो जाते हैं, ठीक। लेकिन जब आप उसको यानी कि पत्ती को अगर उखाड़ लेते हैं तो वहाँ पर उसकी प्रिंटिंग छप जाती है, ठीक। उसी प्रकार जैसे कोई पत्ती गिरी, वहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म अटैक कर दिया, वहाँ के सारे वेंस, लीफ, सारी चीज़ें नष्ट हो जाती है, बट एक स्ट्रक्चर बचता है कि यहाँ पे कोई लीफ था, तो उसी को कहते हैं हम लोग print O R O R R impressive fossil. Third fourth आता है आपका कंप्रेसिव Fossils. इसमें क्या होता है वो समझिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए अगर आप चैनल पे नए हैं। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं कंप्रेसिव fossil में। कंप्रेसिव fossil में क्या होता है, इसमें जैसे कोई ऑर्गेनिज्म है, ठीक, कोई भी Fossils है, वो मिट्टी में पड़ा तो उस मिट्टी में पड़ा तो वहाँ पे दब गया, दबने के बाद वो फ्लैट हो जाती हैं, ठीक। फ्लैट होने के बाद उस पर जो है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म आया, अटैक कर दिया, और उस पर एक छोटी सी क्या हो जाता है कि ओवरलैपिंग हो जाती है, जिसको हम लोग कहते हैं कंप्रेसिव fossil. मेरे कहने का मतलब ये, जैसे कोई ऑर्गेनिज्म है, उसका कोई पार्ट है या फिर कोई ऑर्गेनिज्म है, वो मिट्टी में दब गया, वो दबने के बाद क्या हो गए, फ्लैट हो गए, फैल गए, ठीक, कंप्रेसिव हो गए, ठीक। किसके कारण कंप्रेसिव हो गए? प्रेजेंस ऑफ सेडिमेंट के कारण। सेडिमेंट मतलब समझ रहे हैं, सेडिमेंट का मतलब कोई भी भारी पदार्थ हो गया, ठीक, उसके कारण वो क्या हो गए, सेडिमेंट हो गए, फैल गए, इसी को हम लोग कहते हैं कंप्रेसिव fossil. यानी कि कोई पार्ट या कोई प्लांट पड़ा, इस पर जब ये गिरा, ठीक, उस पर मिट्टी लगी तो ये फैल जाते हैं, तो इसी को कहते हैं हम लोग कंप्रेसिव fossil. और इसमें जो, जो भी मैटर होते हैं वो fossil के रूप में दिखाई पड़ते हैं। नेक्स्ट आता है आपका स्यूडो fossil. स्यूडो fossil क्या आता है वो समझिए। स्यूडो fossil का मतलब होता है झूठा fossil. स्यूडो का मतलब ही होता है झूठा, Fossils मतलब अवशेष। जब कोई, ठीक, जब कोई रॉक्स, चट्टान कोई आकार ले लेता है, जैसे होता है ना कि कोई चट्टान है, हो कभी कभी वो डिफरेंट शेप ले लेते हैं, कहने का मतलब ऐसा लग रहा हो कि जैसे ये कोई प्लांट हो, या फिर ऐसा लगता है कि जैसे ये कोई एनिमल हो, ऐसा शेप ले लेते हैं, तो उसी को कहते हैं हम लोग स्यूडो fossil, ठीक। यानी कि कोई प्लांट है, सॉरी रॉक्स है, तो हो सकता है कोई प्लांट के पार्ट का स्ट्रक्चर ले ले, कोई एनिमल का स्ट्रक्चर ले ले। कब ले लेता है? ड्यूरिंग दियर फॉर्मेशन, यानी कि जब चट्टानें बनती रहती हैं, जब चट्टान का फॉर्मेशन होता है तो वो होते हैं कि डिफरेंट शेप्स ले लेते हैं, ठीक। जैसे वो देखने को मिलता है कि कोई ये प्लांट है, हो सकता है देखने को मिल जाए कोई ये एनिमल्स है, तो वो होते नहीं है, वो रॉक्स होते हैं, बट देखने में ऐसे लगते हैं क्या वो Fossils हो, इसी को हम लोग कहते हैं स्यूडो fossil. वो ओरिजिनल Fossils नहीं होते हैं, केवल दिखाई पड़ते हैं fossil की तरह, ठीक, Fossils की तरह दिखाई पड़ते हैं, लेकिन वो fossil नहीं होते हैं, इसलिए उसको क्या बोलते हैं हम लोग, झूठा fossil यानी कि स्यूडो Fossils. वो होते होते तो रॉक्स है, चट्टाने होती हैं, बट वो दिखाई कैसे पड़ते हैं, Fossils की तरह, ठीक। नेक्स्ट आता है आपका एम्बर fossil. एम्बर Fossils में क्या आता है उसको समझिए आप लोग। एम्बर fossil में क्या होता है, देखिए जैसे कोई प्लांट है तो उससे क्या होता है कि एलो स्टिकी मटेरियल सिक्रेट्स होता है, यानी कि रेजिन सिक्रेट्स होते हैं। तो ये किससे होते हैं, कोनीफेरस प्लांट्स, यानी कि जो शंक्वाकार प्लांट, जैसे पाइनस का प्लांट हो गया, ठीक, इफेड्रा का प्लांट हो गया, ये शंक्वाकार प्लांट होते हैं। इनसे क्या होता है, येलो स्टिकी मटेरियल सिक्रेट्स होते हैं, ठीक। फर्टिलाइजेशन के पहले क्या होता है कि जैसे कोई इंसेक्ट है, इंसेक्ट के स्पोर हो गए, पॉलन ग्रेन हो गए, या फिर कोई अदर पार्ट्स हो गए, ठीक, वो क्या होते हैं कि वो प्लांट का पार्ट या फिर कोई भी पार्ट हो, ठीक, हो सकता है कि पॉलन ग्रेन हो, स्पोर्स हो, वो एनिमल या फिर प्लांट पार्ट के साथ क्या हो जाते हैं, मिक्स्ड हो जाते हैं, यानी कि उस कलर जो मटेरियल रेजिन मटेरियल है, ठीक, वो क्या हो जाते हैं, कोई प्लांट का पार्ट या फिर रेजिन से वो कंटेक्ट में आ जाते हैं, तो वो क्या हो जाते हैं, कहीं फॉसिल के रूप में दिखाई पड़ने लगते हैं। मेरे कहने का मतलब ये था, जैसे देखिए कोनिफेरस जो प्लांट होते हैं वो येलो कलर की स्टिकी मटेरियल सिक्रेट करते हैं। अब उस पर कोई पॉलन ग्रेन, स्पोर्ट्स या फिर कोई भी पार्ट चला गया, ठीक, पॉलन ग्रेन हो गया मान लीजिए, स्पोर्ट्स हो गए, इंसेक्ट्स हो गए, ट्रैप्ड हो गए, ठीक, कोई भी मटेरियल हो गया। अब वो कोई स्मॉल एनिमल के साथ या फिर स्मॉल प्लांट के साथ, ठीक, क्या हो गए, दब जाते हैं, ठीक, दब जाते हैं तो वो इंसेक्ट या फिर जो भी मटेरियल था जब वो दब जाते हैं, वो छोटे पार्ट प्लांट के साथ हैं, तो वो एक किसकी तरह दिखाई पड़ते हैं, Fossils की तरह दिखाई पड़ते हैं, ठीक। तो वही यहाँ पे बताया गया है कि it is soft yellow sticky resin material and extracted from coniferous plant. इसमें क्या होता है कि येलो कलर का स्टिक यानी कि चिपचिपा पदार्थ होता है, रेजिन होता है, जो कोनिफेरस ट्री यानी कि शंक्वाकार, जो शंक्वाकार प्लांट होते हैं उनसे रिलीज होता है, ठीक, तो उसे सिक्रेट होते हैं। Before fossilization the yellow material trapped insect, जो येलो मटेरियल होता है वो इंसेक्ट को, पॉलन ग्रेन्स को, स्पोर को अपने तरफ खींचता है। तब क्या होता है कि उससे चिपक जाते हैं, चिपक के वो भूमि पे गिर जाते हैं, भूमि पे से गिरते हैं तो क्या हो सकता है, प्लांट या फिर एनिमल के पार्ट उससे पड़ते हैं तो उसमें fossil बन जाते हैं। जो fossil बनते हैं तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी कि छोटे-छोटे दिखाई पड़ते हैं, इसी को कहते हैं हम लोग अम्बर fossil, ठीक। साथ मेरी बात समझ में आएगी, यानी कि येलो कलर का जो मटेरियल है उसके साथ पॉलन ग्रेन या फिर कोई आके चिपक गया, वो fossil यानी कि मिट्टी में गिर जाते हैं, वो fossil के रूप में दिखाई पड़ते हैं, ठीक। अगला समझते हैं हम लोग, एक है आपका नेक्स्ट है आपका कोल बाल Fossils, ठीक, कोल बाल ये क्या होता है उसको समझिए आप लोग। पेट्री कोल बाल यानी कि पेट्रीफाइड प्लांट से ये रिलीज होते हैं। कहने का मतलब ये था, देखिए जो कोल बाल होता है, कोल का मतलब होता है कोयला, ठीक। कोयला जब किसी पेट्री पेट्रीफाइड प्लांट के साथ दिखाई पड़ते हैं, उसके साथ प्रेजेंट होते हैं, उसको कहते हैं कोलबाल।
कहने का मतलब ये था, एक पेट्रीफाइड प्लांट होते हैं, जो प्लांट होते हैं पेट्रीफाइड, उसका जब आप देखेंगे उस प्लांट को तो उसका जो शेप होता है वो रफली होता है, यानी कि उसके चारों तरफ का जो स्ट्रक्चर होता है वो रफली होता है, उबड़ा खबड़ा होता है, ठीक, उबड़ा खबड़ा होता है, ठीक। यानी कि ये अगर कोई उसका स्ट्रक्चर होगा तो उसके जो बाहरी सरफेस होगा वो रफ होगा, ठीक, उबड़ा खबड़ा यानी कि उभरा और दबा हुआ होगा, ठीक। तो वही कहा गया द पेट्रीफाइड प्लांट ऑर्गन, ठीक, कोई भी उसका पार्ट होगा ऑफ रफली स्फेरिकल इन शेप, क्या होते हैं वो रफली होते हैं, रफ होते हैं, यानी कि ऐसे ऐसे दिखाई पड़ते हैं, स्फेरिकल होते हैं, गोलाकार होंगे पर कैसे होंगे, इस रफली होंगे, ठीक। जब ये पार्ट कोयले में, कोल में पाए जाते हैं तब इसको कोल बाल बोलते हैं, ठीक, यानी कि वो कोयले की तरह दिखाई पड़ते हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोल बाल, जो एक Fossils के रूप में होता है। आपको पता है कोयला क्या है, fossil है, तो उस fossil में जब वो पेट्रीफाइड प्लांट का पार्ट मिलता है उसको क्या बोलते हैं, कोल बाल, ठीक। अब बात मेरी समझ में आई होगी, यानी कि कोयला एक प्रकार का Fossils होते हैं, आपको पता है कोयले को खोद के निकाला जाता है, और पेट्रीफाइड जो प्लांट होते हैं वो, वो स्फेरिकल होते हैं, गोले का होते हैं, लेकिन जो उसका स्ट्रक्चर होता है वो रफली होते हैं। आप लोग देखे होंगे या फिर नहीं देखे तो एक बार देख लीजिएगा, पेट्रीफाइड प्लांट वो स्फेरिकल होते हैं, ठीक। तो वो कैसे होते हैं, वो कोलबाल की तरफ होते हैं, यानी कि वो एक प्रकार के fossil की तरह दिखाई पड़ता है। नेक्स्ट आता है कारपेट fossil. कारपेट fossil क्या है उसको समझते हैं हम लोग, ठीक। कार्पोराइट, कार्पोलाइट Fossils जो होते हैं, जैसे आपने एक्सक्रीटरी मटेरियल देखे होंगे एनिमल का, यानी कि जैसे आपने गोट बकरी का एक्सक्रीटरी मटेरियल देखे होंगे, यानी कि उसके फीकल मेटल को, तो वो कैसे होते हैं, राउंड इन शेप के होते हैं, गोलेकार होते हैं, ठीक ठीक। तो इसमें क्या होता है, जो उसको कॉर्पेट बोलते हैं, ठीक ठीक, यानी कि जो एक्सक्रीटरी मटेरियल होता है एनिमल का, ठीक, तो वो राउंड इन शेप होते हैं, ठीक। यानी कि आप कह सकते हैं जो बकरियाँ होती है जब वो फीकल मैटर रिलीज करती हैं तो वो राउंड शेप की होती हैं, ठीक, गोलाकार होती हैं। तो वो क्या होती हैं, जब वो कहीं, ठीक, जब वो क्या होती हैं, जो कारपेट है यानी कि कार्पोलाइट है, आप कह सकते हैं कि जो एक्सक्रीटरी मटेरियल फीकल मटेरियल निकल रहा है वो जब कहीं दब जाती हैं, ठीक, तो वो एक प्रकार की Fossils होती हैं, यानी कि उसके बॉडी से रिलीज हुआ, कहीं रख, कहीं उसको थ्रो कर दिया गया, फेंक दिया गया, तो वो दब जाती है। जब वो वापस निकलती हैं, ठीक, मिट्टी से, तो वो राउंड शेप की होती हैं, कारपेट शेप की होती है, और वो एक प्रकार के Fossils होती हैं क्योंकि वो राउंड शेप का है और एक्सक्रीटरी मटेरियल्स है।
मेरे कहने का मतलब समझ में आया होगा, यानी कि जो कारपेट शेप की होती है, ठीक, स्क्रेटरी मटेरियल की तरह होती है कारपेट Fossils. फिकल मैटर होता है एनिमल का, यानी कि बकरी का, गोट का, वो क्या होती है, वो कारपेट Fossils होती है। इतना आप जानते रहिए। नेक्स्ट आता है आर्थोजेनिक Fossils. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है। एक है आपका ड्यूरापेप्टिक, ड्यूरापेप्टिक fossil, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आर्थोजेनिक और ड्यूरापेप्टिक fossil, ठीक, क्योंकि इसमें कई Fossils हो जाते हैं। आइए समझते हैं आर्थोजेनिक Fossils के बारे में। जो ये आर्थोजेनिक Fossils होते हैं, इसमें जो भी Fossils मिलते हैं, ठीक, यानी कि इस टाइप के जो Fossils होते हैं आर्थोजेनिक टाइप Fossils, उसका सरफेस, ठीक, ओनली सरफेस, यानी कि बाहर का सरफेस क्या होते हैं, सेप्ड होते हैं, सही होते हैं, और अंदर का जो मैटर होता है, जो अंदर के मैटर होते हैं वो क्या होते हैं, डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं। मेरे कहने का मतलब, जैसे कोई Fossils मिला, बाहर की स्ट्रक्चर तो दिखाई पड़ रहे हैं स्पष्ट, बट अंदर का जो स्ट्रक्चर होता है वो कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाता है, नष्ट हो चुका होता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आर्थोजेनिक Fossils. यानी कि in such type of fossils only surface layer of organism, केवल बाहरी लेयर ही ऑर्गेनिज्म का वो या फिर उसका बाहरी लेवर, लेयर ही पार्ट क्या होते हैं, प्रिजर्व्ड होते हैं, सही होते हैं। और ऑर्गेनिक मैटर ऑफ ऑर्गेनिज्म, जो ऑर्गेनिक मैटर है ऑर्गेनिज्म का, वो क्या होता है, कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय होता है, यानी कि उसके अंदर का जो पार्ट होगा वो पूरी तरह से नष्ट हो चुका होगा। ठीक, कहने का मतलब अगर कोई पार्ट है उसके अंदर का सारा पार्ट क्या हो गया है, नष्ट हो चुका है, डिस्ट्रॉय हो चुका है, बट बाहरी लेयर जो है वो स्पष्ट है, दिखाई पड़ रहा है, वो सही है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, आर्थोजेनिक Fossils. इसमें आपके कई Fossils आते हैं, जैसे इम्प्रेशन Fossils, माउल्ड fossil और प्रिंट Fossils, ये तीन Fossils इसमें आते हैं। तो आपसे यही क्वेश्चन पूछ देगा आर्थोजेनिक Fossils, तो उसमें तीन आ जाते हैं, इम्प्रेसिव Fossils, माउल्ड Fossils और प्रिंट Fossils. ठीक, तो आपसे जो क्वेश्चन है वो यहाँ से भी पूछ सकता है, आर्थोजेनिक Fossils. आर्थोजेनिक Fossils पूछ देगा तो उसमें तीन Fossils आ जाती हैं, या फिर हो सकता है आपसे सेपरेटली भी अलग-अलग करके भी पूछ सकता है। नेक्स्ट और लास्ट आता है ड्यूरीपेट्रिक Fossils. ठीक, ड्यूरीपेप्टिक fossil, सॉरी ड्यूरीपेप्टिक Fossils. इस Fossils में क्या होते हैं, इसमें जो हार्ड पार्ट होते हैं, ठीक, यानी कि इसमें क्लियर कर बताया गया है कि जो हार्ड कोई भी प्लांट है, कोई भी एनिमल है, ठीक, चाहे वो हार्ड प्लांट का पार्ट हो या फिर एनिमल का पार्ट हो, वो कैसे हो, हार्ड हो। हार्ड का मतलब यानी कि अगर प्लांट का पार्ट है तो उसकी जो वुड होंगी, स्ट्रांग वुड, उसकी लकड़ी, या फिर अगर कोई प्लांट है तो उसके टीथ, सेल्स, बोन्स, ये सब क्या होते हैं, स्केलेटन्स, ये सब क्या होते हैं, हार्ड होते हैं, ठीक। ये सब क्या होते हैं, सब प्रिजर्व हो जाते हैं, इनमें कोई चेंजिंग नहीं होती है। कहने का मतलब अगर कोई प्लांट या फिर कोई एनिमल दब गया, ठीक, किसी कारणवश, ठीक, तो वो Fossils के रूप में होंगी, ठीक। मैंने यहाँ तक समझ में आया बात। तो सारे पार्ट मैंने बताया कि डिस्ट्रॉय नहीं होगा, केवल सॉफ्ट पार्ट क्या हो जाएंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, और जो हार्ड पार्ट होगा वो क्या होंगे, वो डिस्ट्रॉय नहीं होंगे। तो अगर प्लांट का है तो उसमें आपको वुड, लकड़ी देखने को मिलेगी जो हार्ड होती है। अगर कोई एनिमल दब गया तो उसमें टीथ जो सॉफ्ट होती है यानी कि हार्ड होती है वो वैसे ही दिखाई पड़ेगी। सेल्स कवच जो होती है वो ऐसे ही दिखाई पड़ेगी। स्केलेटन उसकी हड्डियां भी वैसे दिखाई पड़ेगी जैसे प्रेजेंट टाइम में वो थे, ठीक। तो उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं होती है। उसमें दो टाइप के आते हैं आपका फॉसिल, जैसे पेट्रीफाइड Fossils और कोलबाल Fossils. ये जैसे होते हैं वैसे ही दिखाई पड़ते हैं, ठीक, यानी कि ये हार्ड होते हैं। यहाँ पे पेट्रीफाइड जो कोनिफेरस होते हैं इसमें स्टिकी मटेरियल होते हैं, वो जैसे वहाँ पर चिपका होता है, गिरा वैसे दब गया वैसे ही रह जाता है, वैसे कोलबाल होता है, ठीक, वैसे ही वो दिखाई पड़ते हैं। तो ड्यूरापेट्रिक में ये दोनों आ जाते हैं, ठीक। तो ड्यूरापेट्रिक मैंने यही बताया, ये हार्ड पा-, पार्ट होते हैं प्लांट के हो या एनिमल के, और जिसमें बोन्स या फिर हड्डियाँ वो हार्ड होती है, वो जैसे Fossils बनती हैं ठीक उसी प्रकार से दिखाई पड़ती है, ठीक। तो ये रहा आपका पूरा क्लासिफिकेशन या फिर कह सकते हैं types of Fossils के बारे में। अगले लेक्चर में हम लोग जीटीएस के बारे में बताएंगे, जियोलॉजिकल टाइम स्केल के बारे में पढ़ेंगे, जो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक। जियोलॉजिकल टाइम स्केल, ठीक, जिसको हम लोग जीटीएस बोलते हैं, ठीक। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इसके अगले लेक्चर में हम लोग इसी पे डिस्कस करेंगे। अगर मेरे द्वारा समझाई हुई सारी बातें आपको समझ में आई होगी तो आप कमेंट बॉक्स में क्रिस्टल क्लियर कमेंट कर दीजिएगा, मक्खन कमेंट कर दीजिएगा कि सारी बातें मक्खन हो गई। और, और अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेश्चन होते हैं तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर हमारे व्हाट्सएप नंबर के थ्रू भी आप अपने डाउट क्वेश्चन को हमसे शेयर कर सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आप हमको अपने, मैं अपने डाउट क्वेश्चन को भेज सकते हैं, ठीक। तो Nine five nine eight three zero eight zero four four पे आप व्हाट्सएप के थ्रू अपने मैसेज को भेज सकते हैं और हम वहाँ से आपको आंसर दे देंगे। ठीक, अगले लेक्चर में हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। और एक बात, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली की डेली नोटिफिकेशन मिलते रहें और अपने मित्रों के साथ शेयर करना ना भूलें।